मंदसौर के भाजपा के सांसद सुधीर गुप्ता ने जनसंख्या नियंत्रण कानून की एक बार फिर वकालत करते हुए अभिनेता आमिर खान को लेकर विवादित बयान दिए हैं। सुधीर गुप्ता ने एक विवादित बयान देते हुए कहा कि जनसंख्या असंतुलन आमिर खान जैसे लोगों की वजह से है। सुधीर गुप्ता ने अभिनेता आमिर खान को अंडे बेचने वाला भी बताया। बीजेपी के सांसद सुधीर गुप्ता पहले भी जनसंख्या नियंत्रण कानून लागू करने की वकालत कर चुके हैं। सुधीर गुप्ता ने कहा कि देश में संसाधन समिति है और जनसंख्या तेजी से बढ़ रही है, इसलिए जनसंख्या नियंत्रण कानून आवश्यक है। आमिर खान के खिलाफ विवादित बयान देकर एक बार फिर बीजेपी सांसद सुधीर गुप्ता विवादों में आ गए हैं।
देखें तो अभी तो लोगों का हीरो आमिर खान है। अब पहली पत्नी रीना दत्ता अपने दो बच्चों के साथ, दूसरी पत्नी किरण राव अपने बच्चे के साथ, कहाँ भटकेगी उसकी चिंता नहीं, लेकिन दादा आमिर तीसरी खोज में जुड़ गए। ये भारत का संदेश है दुनिया को, और ये हीरो है। ये जो दुनिया कहती थी कि ये अंडा बेचने के अलावा ज़्यादा कुछ अकल है नहीं, इतना ही करे तो ज़्यादा ठीक है। भारत की आबादी को असंतुलित करने में आमिर खान जैसे लोगों का हाथ, ये दुर्भाग्य है। और अगर दुर्भाग्य देखने जाएं तो फरीदाबाद की एक महिला मिस जोजो ब्रेस्ट कैंसर से पीड़ित थी, उसने अपने आठवें और अंतिम बच्चे को जन्म दिया, मृत्यु पूर्व बयान दिया कि मैं प्रसन्न हूं कि मैं दुनिया को मेरे दिव्य संदेशों को, मेरे ईश्वर के दिव्य संदेशों को पहुंचा पाने में अपने आठ बच्चे दे पाई हूं। तो कौन से संदेश हैं? और इसीलिए भारत को कठोर होना पड़ेगा। विकासवादी सोच अगर चाहिए तो जनसंख्या पर नियंत्रण चाहिए, और जो लोगों के इरादे हैं कुत्सित, उस पर कंट्रोल चाहिएगा।
KNN news के लिए मंदसौर से शुभम चौहान की रिपोर्ट।